स्वागत है हमारे चैनल टेख बिलेज में तो आज हम करने वाले हैं इस साल के मोस्ट अवेड़ेड स्मार्टफोन वन प्लस नोड का रिव्यू तो बिना ज्यादा देर करें चले शुरू करते हैं लेट्स रोल तो आकर हमारे पास आज बन प्लस नॉड आई गया है तो सबसे पहले जो मैं इसका रिवीश रूब करना चाहूंगा वह मैं करना चाहूंगा इसकी अब दिडेगरण से तो इसका जो रिजाइन है वह काफी अच्छा है जैसा कि अम लोग देखी रहें लोग फॉलौ आप करो रहे हैं इस पो काफी पहले से लॉंस है काफी अच्छा डिजाइन है और जो इसकी बाड़ियो प्लास्टिक बाड़िए जो कि हमें पहला लगा लेकिन बात लगाता कि इसका मैटल फ्रेम और यह साइड वाली जो आप देख सकते हैं और इसलिए काफी अच्छा है प्लास्टिक होना एक अलग बात है और एक प्लास्टिक की क्वालिटी इतनी अच्छी आप इस पर डिफ्रेंशेट ना कर पाएं कि वह प्लास्टिक है बह और इसके डिजाइन के अलावा और इसके वजन वाशन के बात के अच्छी अ काफी कम है तो इसका डिजाइन तो काफी अपीलिंग है लेकिन एक इंड्रेस्टिंग और है जो इसको फॉन को बढ़िया बना रही है वो है इसकी डिस्प्ले तो इस फॉन में आपको काफी बढ़ी और अच्छी लिक्विड एमॉलेट डिस्प्ले मिलती है जिसका साइज है तक्रीबन 6.4 इंच और इसमें आपको जो प्रोडेक्शन मिलती है वो है गोरियला गिरास 5 की और साथ में आपको 90 हर्च का रिफ्रेश अडी मिलता है तो मतलब आपको जो गेमिंग एक्सपेंस है या फिर आप जब फोन को यूज करते हैं स्क्रोल करते हैं या फिर आप सैज है वह और काफी बढ़ा हो गया है और इसमें जो फ्रेंड केमरे हैं उसमें जो आपका में लेंट से वह धोए अश्या कालिटी के साथ आता है जो था कि वासिन में बता है कि front camera काफी अच्छा है इस पर जो selfie camera और एक अच्छी बात ही है कि single नहीं double camera है और front camera की बात तो अपनी नहीं का सही है लेकिन जो main camera होता है वो phone का होता है back camera back camera में आपको 4 camera का setup मिलता है और जो इसका camera bump है वो काफी identical है oneplus की series के साथ oneplus 8 हो या 7 हो नोने उसकी तरह ही बनाने की कोशिश करिए बस इस वार इसको थोड़ा सा साइड में दे दिया है और जो 4 camera है इसके अंदर जो आपका main shooter है और 48 megapixel का जो की एक काफी अच्छा camera है जिसके samples आप देख सकते हैं और इसके अलावा हमारे पास जो तीन camera है वो ultra wide macro or depth sensor 8 megapixel 5 megapixel और 2 megapixel का और मैं अगर बात करूं के तो मैंने पहली बोला कि main shooter बहुत अच्छा camera setup भी बहुत अच्छा है लेकिन वासिक मुझे ऐसा लगता है कि जैसे इसके अंदर जो 4 camera में दिया गया वो 2 megapixel का दिया गया और अगर कोई budget phone भी review कर रहे है आज के टाइम वहां पर भी एक चौथा camera 2 megapixel का डाल दिया जाता है नंबर बढ़ाने के लिए वह बात तो बिल्कुल सही है आपके लेकिन क्या होता है कि जो में लेंस होता है जाता लोग उस पर फोकस करते हैं जो बाकी एक या दो लेंस होगा जैसे depth sensor या फिर अल्टर वाइट लोग उस पर जादा ध्धान देता है क्योंकि जादा लोग को पता ही नहीं होता कि असल में किस लिए यूज होता है तो थोड़ा मतलब इसको वह कर सकत है तो लोगों को यह लगता कि 30,000 के फोन में आपको सिर्फ तीन कैमरे और इसमें नहीं है तो इसमें नंबर बढ़ाने के लिए तो काम कर रही है लेकिन इस मुबाल के शोर्स काफी अच्छे निकलते हैं और इसका camera setup भी काफी अच्छी तरह प्लेस किया हुआ है और यह त अच्छा फोन में क्योंकि नॉर्मली जो प्रोसेसर होता है वो 6 या मोर देन मतलब 720 तक पहुष पाते हैं लेकि नहीं ने 765 जी प्रोसेसर यूज किया है और आप अकर गेमिंग वगेरा करते हैं तो आपको इसमें बहुत कम लेग इसूज या आपको बहुत कम फ्रेम और जैसा कि सही बात हैं यह 765 जी एक अच्छा प्रोसेसर है और सिर्फ गेमिंग के लिए नहीं कि इस गेम के लिए जो होता है नॉर्मल यूसेज के लिए भी पावर्फुल प्रोसेसर है आपको नॉर्मल जो आपके डेली टास्क हैं उसमें आपको स्मूथनेस महसूस और यह 8GB RAM और 128GB ROM सपोर्ट करता है और इसके अलावाद दो वेरेंट और हैं 6GB RAM और 64GB ROM और 12GB RAM 256GB ROM और इसका प्राइस स्टार्ट करीवे 25,000 से लेके 30,000 तक है और आपको जो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है वो है Android 10 और इसके अपने Oxygen OS पे बेज रही है तो यह बह इसके साथ साथ अगर दूसरी connectivity के बारे में बात करें जैसे कि 3.5mm jack और USB-C की बात करें तो USB-C port तो इसके अंदर पाया जाता है जो कि कोई बहुत अलग बात नहीं होगी USB-C common port है mid range के लिए लेकिन 3.5mm jack को यहां से eliminate कर दिया गया है क्यों करा गया है इसके बारे में कुछ इसके नहीं सकते क्योंकि ना ही फोन यह इतना पतला है कि 3.5mm यहां पर फिट नहीं हो पाता और ना ही यह कोई waterproof जैसा कि इसमें कोई ऐसा कोई flagship जैसा बड़ा फीचर था लेकिन 3.5 को अटा कर सोड़ी से यह प्रीमियम फिल देने की कोशिश करी गई क्योंकि इस फोन को मि दिखाया गया या पब्लिक के सामने जो इसे दिखाया गया है वह इसलिए ऐसा करके दिखाया गया कि आपको हम कम पैसे में प्रीमियम फिल देंगे और शायद वहीं इसके पीछे की वज़़ा होगी तुमारी बात बिल्कुल सहीए वासिप भाई लेकिन और जो इसके साथ यह तो टाइप सी की बात हो गई इसके अलावा टाइप सी के आज पास अगर हम देखे तो स्पीकर गिरील है इसके एक साइट जो की अच्छी साउंड काफी क्लियर है काफी लाउड है इसके अलावा दूसरी साइट जहां पर 3.5 हुआ करता था किसी दमाने में अब वहां पर हमारे पास सिम ट्रे है और जो की डियूल सिम जिसके अंदर आप दो सिम लगा सकते हैं और काफी छोटी सिम ट्रे है यह बात मुझे काफी अच्छी लगी काफी कम जगा उसने इसकी फोन की ऑक्क्यूपाई करी है और इसके दूसरे फीचर जैसे की इन डिस्पले इच्छा फास्ट काम करता है और वन प्लेश का ट्रेडिशनल स्लैडर बटन वह भी आपको मिलता है राइट साइड में और तो मैं सबसे लास्ट में बात करना चाहूंगा उस चीज की जो इन सारी चीजों को पावर दे रही है जित्ती भी जिदे हमने बात करी हो सब बेका बेटरी को मिली है तो इसकी जो बैटरी है वह अकुरेट है 4,115 415 MHz की इसमें बैटरी देखने के उसमें मेरे यह फाफ से यह एक अमांट है मिड रेंज के अ कि का आफी सारे मिड्रेंज अमने देगे हो बिर देखा कि सब 40000 के आस-पास ही इनकी बैटरी का साइज होता है बिल्कुल सही है नहीं आपको जैसे कि अभी हमने ऑपो रेनो फोर प्रो का रिव्यू किया था उसमें यह उससे थोड़ा कोस्टली है वह फॉन और उसमें सिर्फ 4000 एमेच की बेटी है तो मेरे साथ से इन्होंने जो फॉन आजकल मिड रेंज में आ रहे हैं वह यहीं देते है चार हजार यह 4500 एमेच चारजिंग के लिए आपको फास्ट चारजिंग का सपोर्ड मिलता है और तीज वोड का चारजिंग मिलती है तो मेरे साथ से यह ट्रेंड हो गया है मार्किट का अगर आप बेटी चार हजारे 4500 एमेच की देते हैं तो आप उसके साथ फास्ट चारजिंग का भी सपोर्ड देते हैं तो इससे क्या होता है एक बराबर बराबर हो जाते हैं यह असा कहूं कि असल में पास्ट चारजिंग मिड रेंज के लिए भी एक मतलब एक्स्ट्रा फीचर अस नहीं रह हैं बताता है कि मुझे पहरें का लगता है तो जैसा कि हमने फोन वास्ञ सब्छा कि अपने प्राइस नहीं है अपने जाह लेकिन प्राइस के साथ सब्सक्राइब बूल जाए तो इसका प्रोशेसर अच्छा है रैम एक अच्छे फोन के वरावर है और डिस्प्ले प्राइस के साथ से यह एक एक कंसीडरेबल फोन है और जो मेरी वर्डिक्ट है वो है कि प्राइस के साफ से काफी अच्छा फोन है और इन्होंने जो प्रोसेसर इसमें यूज किया गया है वो भी अच्छा है कैम्रा सेटप सब कुछ ठीक थाक है लेकिन वही बात है कि जितनी इन्होंने हैप मचाये टीक है वर्ल प्रस अपना most to for double i youngest you will be able to ivory for 25 Jord날 से और लेकिन इसी का जो अभी 25 เหारो व्यरिएंट है वह अभी तक तो मार्केट मैं मतलột इंडिया के मार्केट में अभी तक नहीं आया ऐसा कहा गया है कि September के 이 studio अंडिया फिर October में आ जाएगा तो ओवरोल जो इसमें package मिलता है वो आपको अगर आप फोटोग्राफिक आपको शोग के तो और गेमिंग वगेर भी आप करते हैं तो आपको तीस हार तक की रेंज में अच्छा फोन मिलेगा क्योंकि 12GB वाला फोन अगर आप जाते हैं दुसरे हाइं फोन में देखते हैं तो पचार आप से उपर चलाता है लेकिन ये तीस हार में आपको 12GB वाला फोन दे रहे हैं तो मेरे साब से एक अच्छी डील आपके ल झाला पुच्छाप झाला इच्छाप पर प्रोड़ कि अ कैसा ंपको 20GB वाला फोन देखते हैं तो में तो में वाला आपको